हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, हम चल पड़े हैं हैदराबाद से बॉम्बे की तरफ। तो हैदराबाद से हमारी बॉम्बे तक की ट्रेन थी, तो हम यहाँ उतरे थे दोपहर में। बॉम्बे की चिलचिलाती गर्मी ने हमारा स्वागत किया और हालत ख़राब कर दी। तो ये C T C I think इसको बोलते हैं। ये जो आ, रेलवे स्टेशन है काफ़ी बड़ा है एंड इसकी हिस्ट्री तो आप लोगों को पता ही होगी। बहुत ही अमेजिंग था, मतलब बहुत ही ब्यूटीफुल था। मतलब थोड़ी देर खड़े हो रह के तो हमने इसको देखा <laughs> चारों तरफ से कि कैसा लग रहा है। तो सबकी हालत ख़राब हो रखी क्योंकि दो ढाई बजे का टाइम होगा जब हम लोग यहाँ उतरे थे। नहीं, एक डेढ़ बजे था तब, यस। लेकिन बहुत गर्मी थी और सबकी हालत ख़राब हो गई थी। तो सबसे पहले तो हम लोगों ने यहाँ पे उतर के ढूंढा जो है होटल, जो कि बहुत ही मुश्किल से मिला और सेम इस कैटी के जैसी हमारी हालत हो रखी थी। <laughs> उसके बाद गिरते पड़ते जो है ना, काफ़ी सारी रिसर्च करने के बाद और कई सारे कॉल्स करने के बाद हमें मिल गया था होटल, जो कि फोर्ट एरिया इसको बोलते हैं, जो इधर का एरिया है, तो फोर्ट में ही मिला था। आ, वो थोड़ी देर में मैं उसका टूर आपको करवाऊंगी। तो वहाँ जा कर के हम रिफ़्रेश हुए, खाना वाना खाया हम लोगों ने, थोड़ा रेस्ट किया और फिर रात को निकल गए थे हम बॉम्बे, क्योंकि कहते हैं कि बॉम्बे कभी सोता नहीं है। तो हम लोगों ने सोचा कि यार चलो अब ही निकलते हैं, थोड़ा फ्रेश हो गए तो थोड़ा घूमने का मन था, तो हम पहुंच गए थे गेटवे ऑफ इंडिया। और यस, हमारा जाना बिल्कुल सक्सेसफुल हुआ। वहाँ पे चल रही थी ये मूवी, जो कि छत्रपति शिवाजी जी का जन्म था, तो उसकी उसमें शायद इन लोगों ने लगाया हुआ था। I am not sure कि हमेशा चलती है या उस टाइम कुछ स्पेशल था। तो बट यहाँ पे ना शिवाजी जी की जो जन्म से लेकर के और जो उनकी पूरी जर्नी थी ना, वो इस गेटवे ऑफ इंडिया पे शो की गई थी, जो कि बहुत ही अच्छी थी और बहुत अच्छे से मतलब इसको प्रेजेंट किया गया था। मतलब अमेजिंग, बहुत मज़ा आया। और हम लोग तो यहाँ पे नीचे ही बैठ करके और हमने पूरी मूवी को एंजॉय किया। रात को यहाँ का मुझे ना हमें लगा कि मतलब यहाँ का जो टेम्परेचर है ना वो सही हो जाता है रात को, मतलब गर्मी नहीं लग रही थी जब हम घूमने गए थे यहाँ पर। तो काफ़ी अच्छे से था। यहाँ पे कुछ खाने पीने के भी थे, तो वो भी हम लोगों ने एंजॉय किया और बहुत ही अच्छा लगा था ये। तो मुझे यही था कि मुझे गेटवे ऑफ इंडिया पे जाना है और ताज होटल देखना है। तो सबसे पहले हम वहीं पे गए थे, क्योंकि इसी एरिया में हम बाई चांस ट्रेन से उतरे थे और यहीं इसी एरिया में हम उतरे, तो पता भी नहीं था कि ऐसा कुछ है। आ, तो रात का काफ़ी अच्छा लग रहा था। और एक ये लाइब्रेरी थी जो कि ऐसे बाहर से ही हम लोगों ने देखी थी, क्योंकि हम अपने होटल से और गेटवे ऑफ इंडिया तक हम पैदल गए थे। ये चर्च था काफ़ी पुराना। तो यहाँ की जो हिस्टोरिक बिल्डिंग थी ना, आई थिंक इसी के नाम पे ना जो ये प्लेस है इसका नाम फोर्ट पड़ा है इस जगह का, तो फोर्ट ही बोल रहे थे वो इसको। तो हम इधर ही रहे थे और तीन चार दिन हम रुके थे, तो हमने इधर की जो चीज़ें थी ना वही सब देखा। तो रात को जो ताज होटल है ना वो बहुत ही खूबसूरत लग रहा था और दिन में भी उतना ही खूबसूरत लग रहा था, क्योंकि रात को हम आए थे तो हम लोगों ने बोला था कि हाँ सुबह भी हम देखेंगे कि सुबह कैसा लगता है, क्योंकि लाइट्स में और दिन की सूरज की रोशनी में अलग लगता है। ये सारे यहाँ पे बोट्स हैं जो कि यहाँ पे जो केव है, एलिफेंटा केव, वहाँ तक जाती है, बट हम लोग नहीं गए थे क्योंकि धूप बहुत तेज़ थी और बच्चे परेशान हो जाते, तो वो टूर हमने कैंसिल कर दिया। और ये है हमारा एक डिसेंट सा hotel room. Hotel neat and clean था, खाना भी अच्छा था एंड सर्विस तो बहुत ही अमेजिंग थी। बट मेन जो था कि वो जो इसका प्राइस था ना, वो इस uh, जो स्पेस है उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा लग रहा था हमें। बट वही कहते हैं कि बॉम्बे में स्पेस के ही पैसे लिए जाते हैं, इसीलिए बॉम्बे कॉस्टली होता है। उसके बाद हम लोग आए थे मरीन ड्राइव पे। ये दो तीन दिन जितने दिन हम रुके थे ना, उसका सबका मिक्स करके मैंने बनाया हुआ है। और ये भी बहुत ही अमेजिंग जगह थी। यहाँ हम सनसेट देखने आए थे और एक डेढ़ घंटा हम यहाँ पे बैठे थे, बहुत ही अच्छा ये लगा। सनसेट देखा, वीडियो शूट की। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैंने बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बनाई हैं, हैदराबाद की भी, बॉम्बे की भी, तो आप वो ज़रूर फॉलो कीजिएगा। Indian Vlogger Manisha ही है मेरा इंस्टाग्राम आईडी, तो वहाँ पे आप जाके मेरे रील्स को देख सकते हैं। उसके बाद हम गिरगांव चौपाटी गए थे। तो आ, मैंने मतलब सुना था, मूवीज़ में देखा था, सीरियल्स में देखा था कि चौपाटी ऐसी होती है, मतलब समझ नहीं आता था कि क्या क्या चीज़ है, बट वहाँ गए ना तब देखा और बहुत ही अच्छा लगा मतलब इसको देख के। और नीचे चटाइयाँ बिछा रखी है, उसके ऊपर लोग बैठ के अपना खाना खा रहे हैं, ऑर्डर वहीं पर आ रहा है। और हाँ, सबसे अलग जो चीज़ लगी ना मुझे लगी यहाँ की पानी पूरी। यहाँ पे गरम छोले जो होता है उसको गोलगप्पे में भर के दिया जाता है और लोग मतलब पेट भर भर के खाते हैं। हमने भी पेट भर के खाया था और बहुत अच्छी थी। तो हम गिरगांव चौपाटी गए थे। यहाँ पे हमने जितना भी खाना खाया ना, आइसक्रीम थी, कोला था या फलूदा है, पिज़्ज़ा था, जो भी कुछ हमने खाया और जो थी मतलब जो भी खाना था बहुत ही अमेजिंग था। तो यहाँ पे हमने तीन चार दिन बहुत अच्छे से बिताए क्योंकि नीरव का स्क्वैश का मैच था। हम यहाँ पे स्क्वैश जो है ना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स था, वहाँ पर मैच चल रहे थे, बॉम्बे ओपन स्क्वैश टूर्नामेंट, तो उसी के लिए आए थे। तो काफ़ी अच्छा रहा था। उसके बाद हम लोग जब वापस गए थे तो बाय फ़्लाइट हम वापस आए थे दिल्ली, क्योंकि ट्रेन का सफ़र तो बहुत लंबा हो जाता तो हमने फ़्लाइट ही बुक करवा ली थी। और जो बॉम्बे एयरपोर्ट था वो भी काफ़ी अमेजिंग था। एंड यहाँ पे जैसे हम एंट्री करके जैसे जो क्लियरेंस करके अंदर आए ना, तो चेकिंग वेकिंग करके तो सब बस यहाँ पे फ़ोटो शूट करवा रहा था। हर कोई जो भी आ रहा था ना यहाँ पे ज़रूर से फ़ोटो शूट कर रहा था। तो हम लोगों ने भी किया एंड काफ़ी बड़ा है बॉम्बे एयरपोर्ट। तो हम लोगों का जो गेट था वो 96 या 97 था, वहाँ तक हम लोग पैदल गए थे। और मतलब पता ही नहीं चला कि आ, कितना हम पैदल चल के आए हैं, क्योंकि पूरा एक्सप्लोर कर रहे थे। और पूरी इस जगह पे ना थोड़ी थोड़ी जगह जैसे आर्ट जो गैलरी होती है ना उस तरह के यहाँ पे लगाया हुआ था, तो बहुत ही अच्छा मतलब लगा। सच में बॉम्बे एयरपोर्ट की जितनी तारीफ़ सुनी थी ना, लोग कहते हैं कि हाँ बॉम्बे एयरपोर्ट बहुत अच्छा होता है, तो सच में ही बहुत अच्छा था। एंड बॉम्बे भी बहुत अच्छा था, नीट एंड क्लीन, वहाँ का खाना, वहाँ के लोग, हर कोई अच्छा था, मतलब बहुत अच्छा लगा बॉम्बे घूम के हमें। तो कोई बॉम्बे से हो तो मुझे ज़रूर बताना, <laughs> बॉम्बे सच में बहुत अमेजिंग था। आ, उसके बाद बस हम लोगों ने अपना जो फ़्लाइट था उसकी जर्नी को एंजॉय किया और नीरव के टूर्नामेंट के लिए ही हम आए थे।
और एक दो मेरे सब्सक्राइबर भी है, मैंने सोचा था मिलूँगी बट इतनी गर्मी थी ना कि पूरा दिन हम होटल के अंदर ही रहते थे और सुबह और शाम को ही बस घूमने के लिए निकलते थे। अच्छा एक चीज़ जो मैंने वहाँ पे मिस की ना वो थी चाय। हमारे वाली चाय <laughs> नहीं मिलती बॉम्बे में। I don't know कितनी गाढ़ी चाय बनाते हैं ना मतलब चाय के ऊपर मलाई आ जाती है, इस तरह की चाय बनाते हैं। तो बस वो मैं चीज़ मैंने मिस की। बाकी बॉम्बे मतलब I love Mumbai मतलब वही वाला हिसाब है। तो हम सबको बहुत ही अच्छा लगा। और बस हम लोगों ने थोड़ी सी देर यहाँ दस पंद्रह मिनट वेट किया था और फिर फ़्लाइट जो थी हमारी वो आ गई थी तो बस हम लोग चले गए थे। और हाँ हमने ना विस्तारा वाली, विस्तारा की फ़्लाइट थी ये और बहुत ही अच्छी अमेजिंग फ़्लाइट थी, बहुत अच्छा लगा। और शाम की फ़्लाइट थी तो सारे ना रंग वंग देख लिए हम लोगों ने, जैसे अभी उड़ा अभी बिल्कुल क्लियर है, सी भी दिख रहा है, पूरा मुंबई दिख रहा था यहाँ से। और विंडो सीट मिल गई क्योंकि परी ने बोला था मुझे लेनी है विंडो सीट तो वहाँ पे भी हमने रिक्वेस्ट की थी कि एटलीस्ट एक विंडो सीट हमें दे दीजिए तो एक विंडो सीट हमें मिल गई थी मतलब चारों की हमारे एक साथ ही थी जो सीट थी। तो काफ़ी अच्छा था और ब्राउनी तो भाई इनकी अमेजिंग थी। राइस भी अच्छे थे और ये बन और बटर तो है ना, मैंने अपना पैक कर लिए थे। अगले दिन आ करके सुबह बन और बटर खाए थे और हाँ रात को भी खाए थे तो हम चारों ने अपने बन और बटर तो पैक कर लिए थे, बाकी राइस वगैरह खा लिए थे। ब्राउनी तो परी ही खा गई थी मेरी भी तो काफ़ी अच्छी थी बट हाँ चाय मैंने दो बार ली, इनकी चाय भी बहुत अच्छी थी। ये तो ये देखो अब शाम हो गई है और दूसरी तरफ़ सूरज था और इस तरफ़ अंधेरा था तो मतलब ना बहुत अच्छा लगा मतलब जो जर्नी थी ना प्लेन की वो भी काफ़ी अच्छे टाइम की थी मतलब शाम की टाइम की थी और यहाँ पे हम साढ़े आठ बजे लैंड हो गए थे, साढ़े छः की थी वहाँ से। तो बस अब पहुँच गए हम अपने दिल्ली में एंड बहुत अमेजिंग था बॉम्बे, सच में बहुत काफ़ी अच्छा लगा, मज़ा आ गया बॉम्बे जा कर के। तो बस दिल्ली पहुँच गए थे, दिल्ली से हमने कैब बुक करवा रहे थे, घर के लिए कोई कैब बुक नहीं हुई तो फिर हमने सेवा ली मेट्रो की। तो मेट्रो से हम घर पहुँचे और नीरव ढूंढ रहा कि हम कहाँ पर है, वो मिला ही नहीं था। तो ये था हमारा बॉम्बे का सफ़र जो कि बहुत अच्छा रहा। आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, बताइएगा वीडियो कैसे लगी। बाय।